ये नाल घोड़ों के पैरों में लगाई जाती हैं, जिनकी वजह से कई बार हाथ में गहरी चोट आ जाती है। आज हमारी नई घोड़ी को नाल लगाने के लिए आने वाले हैं एक नाल वाले भाई। घोड़ी को नाल लगाने के लिए भाई बिल्कुल तैयार हैं। ये भाई घोड़ी से बिल्कुल नहीं डरते। जिस तरह से हमारे नेल्स की कटिंग होती है, उसी तरह से घोड़ी के नेल्स भी काटे जाते हैं। लेकिन कील लगाते वक्त नाल वाले भाई का हाथ फट चुका था और उसमें से खून आने लग गया था। लेकिन नाल वाले भाई ने बिल्कुल भी हार नहीं मानी और घोड़ी को तल्लान लगाने के बाद ही सांस लिया। नाल वाले भाई से मुझे एक चीज तो सीखने के लिए मिल गई कि काम के बीच में कितनी ही कठिनाई आए, लेकिन अपने काम को पूरा जरूर करना चाहिए।